Hi everyone, I am Rahul Kumar. Now इस 2023 में इंडिया में एक series of disruptive weather phenomena और क्लाइमेट फिनोमेना एक्सपीरियंस किया जा रहा है, जिससे जो इंडिया का मानसून है वो डिसरप्ट हुआ है और इससे Food SECURITY पर इम्पैक्ट देखा जा रहा है। Climate Change के कारण वेदर पैटर्न के चेंजेस से क्रॉप फेलियर्स, फूड शॉर्टेज और प्राइस में हाइक देखने को मिलता है, जिसका impact millions of peoples around the world के लाइवलीहुड के ऊपर देखने को मिलता है। जैसे कि फॉर एग्जांपल में बात किया जाए, ड्रॉट और फ्लड के कारण जो हमारा क्रॉप है वो डिस्ट्रॉय हो जाता है, जिससे फूड शॉर्टेजेस और प्राइस में हाइक देखने को मिलते हैं। वाइल एक्सट्रीम टेम्परेचर के कारण जो क्रॉप यील्ड है वो रिड्यूस होता है और क्रॉप के क्वालिटी में भी इम्पैक्ट देखने को मिलते हैं। और ये ट्रॉपिकल कंट्रीज़ में जो कि डेवलपिंग कंट्रीज़ होते हैं, इसका इम्पैक्ट वहाँ पे ज़्यादा देखने को मिलता है, क्योंकि वहाँ पे जो लोग होते हैं वो एग्रीकल्चर के ऊपर उनका लाइवलीहुड डिपेंड करता है। तो चलिए इस वीडियो में समझते हैं Food SECURITY होता क्या है, climate change proofing food security का क्यों नीड है, Food SECURITY पर Climate Change से क्या इम्पैक्ट देखने को मिलता है, फूड इन्फ्लेशन को नियंत्रण में रखना क्यों क्रूशियल है, और भी बहुत कुछ। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। लेकिन शुरू करने से पहले एक क्वेश्चन जो कि UPSC के कल के मेंस में जीएस पेपर वन में पूछा गया है, डिस्कस करना है। जो हमारे ट्रॉपिकल कंट्रीज होते हैं, जो ट्रॉपिक ऑफ कैंसर और ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न के बीच में जो कंट्रीज लाई करते हैं उसको ट्रॉपिकल कंट्री कहते हैं। तो वहाँ पे Climate Change के कारण Food SECURITY के ऊपर कौन-कौन से consequences देखे जा रहे हैं, इसको 150 वर्ड्स में लिखना है। तो आई होप इस वीडियो के बाद आपको इसका आंसर लिखने में आसानी होगा। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले समझते हैं Food SECURITY होता क्या है। तो Food SECURITY का डिफिनेशन जो यूनाइटेड नेशन के द्वारा दिया गया है वो है all people at all time have physical, social and economic access to sufficient, safe and nutritious food that meets their food preferences and dietary needs for an active and healthy life. यदि लोगों को सफिशिएंट मात्रा में सेफ न्यूट्रिशियस फूड मिले ताकि वो जो अपने डाइटरी नीड्स होते हैं उसको फुलफिल कर सके, तो इसको फुल Food SECURITY कहते हैं। Food SECURITY है वो तीन एलिमेंट के कॉम्बिनेशन से मिलकर के बने हैं। पहला है फूड availability, कहने का मतलब जो फूड है वो सफिशिएंट क्वांटिटीज़ में अवेलेबल होना चाहिए। सेकंड है फूड एक्सेस, एडिकेट क्वांटिटीज़ में फूड होना चाहिए ताकि लोग परचेज कर सकें, घर में प्रोडक्शन कर सकें, या बार्टर सिस्टम, गिफ्ट्स और या बोरोइंग के थ्रू फूड एड एक्सेस कर सकें। और तीसरा है फूड यूटिलाइजेशन, जो हम लोग फूड कंज्यूम कर रहे हैं उसमें उस फूड का पॉजिटिव न्यूट्रिशनल इम्पैक्ट होना चाहिए। फूड यूटिलाइजेशन का बात करें तो इसमें कुकिंग, स्टोरेज, हाइजीन प्रैक्टिस, उस फूड का इंडिविजुअल के हेल्थ के ऊपर क्या इम्पैक्ट पड़ता है, तो ये सब देखने को मिलते हैं।
जो FoodSecurity है वो क्लोजली रिलेटेड होता है हाउस होल्ड रिसोर्स से, डिस्पोजेबल इनकम से और सोशियो इकोनॉमिक स्टेटस से। FoodSecurity अदर इशूज से भी इंटरलिंक्ड होते हैं, जैसे कि फूड का प्राइजेस कितना है, अगर हाई है तो कम फूड का कंजप्शन होगा और लो है तो सफिशिएंट मात्रा में फूड का कंजप्शन देखने को मिलता है। Global environment change, water, energy और एग्रीकल्चर ग्रोथ, ये सबसे भी FoodSecurity स्ट्रांगली इंटरलिंक्ड होते हैं। चलिए अब जरा सा हम लोग समझते हैं किसी भी नेशन के लिए FoodSecurity क्यों इम्पोर्टेंस रखता है। तो इससे जो हमारा एग्रीकल्चर सेक्टर है वो बूस्ट होता है, जो फूड प्राइसेस है वो कंट्रोल में होता है, इससे इकोनॉमिक ग्रोथ, जॉब क्रिएशन देखने को मिलता है, जिससे पॉवर्टी रिडक्शन भी साथ ही साथ देखने को मिलता है। ट्रेड अपॉर्चुनिटीज़ के कारण लिए भी जो FoodSecurity है वो इम्पोर्टेंस रखता है। और फिफ्थ है ग्लोबल सिक्योरिटी और स्टेबिलिटी को बढ़ाने के लिए भी FoodSecurity इम्पोर्टेंट होता है। चलिए अब हम लोग समझते हैं climate change proofing food security का क्यों नीड है। Climate Change का इम्पैक्ट फूड प्रोडक्शन, लाइवलीहुड और हेल्थ के ऊपर भी देखने को मिलता है। ये यूएन के द्वारा एक्सपेक्टेड किया गया है सिक्स हंड्रेड मिलियंस लोग दो हज़ार अस्सी तक FoodSecurity का, फूड इनसिक्योरिटी का सामना करना पड़ सकता है और जो चाइल्ड माल न्यूट्रिशन है वो भी बढ़ते हुए देखने को मिलेगा। बताया जा रहा है Climate Change के कारण क्रॉप फेल्योर से ग्लोबल पॉपुलेशन का अस्सी परसेंट पॉपुलेशन रिस्क पर है, खास करके हंगर को लेकर, जो कि mainly sub Saharan Africa, South Asia और साउथ ईस्ट एशिया में देखा जा रहा है। यहाँ पे जो फार्मिंग फैमिलीज है वो लगातार पुअर और वल्नरेबल होते चले जा रहे हैं। तो ये इस बार के क्वेश्चन में एज ए इंट्रोडक्शन और एज ए कंटेंट का इस्तेमाल कर सकते हैं। अल नीनो के कारण सेवियर ड्रॉट देखने को मिल सकता है, जिसके कारण वेदर पैटर्न और Climate Change के कारण मिलियंस ऑफ पीपल्स पॉवर्टी की ओर ढकेले जा सकते हैं। अब चलिए हम लोग समझते हैं Climate Change के कारण FoodSecurity पर कौन-कौन से इम्पैक्ट देखे जाते हैं। तो फर्स्ट बात करते हैं क्रॉप यील्ड और प्रोडक्शन की। तो Climate Change के कारण जो ग्लोबल टेम्परेचर है वो लगातार बढ़ता चला जा रहा है। इससे जो हमारे प्रीसिपिटेशन पैटर्न है, मानसून पैटर्न, वो डिसरप्ट हो रहे हैं और एक्सट्रीम वेदर इवेंट्स जैसे कि ड्रॉट्स, फ्लड्स और स्टॉर्म से क्रॉप यील्ड के ऊपर डिट्रीमेंटल इफेक्ट्स देखने को मिल रहे हैं, जिससे क्रॉप का क्वांटिटी लगातार डिक्रीज कर रहा है। हीट वेव और ड्रॉट्स के कारण जो क्रॉप प्रोडक्टिविटी है वो लगातार घट रहा है, जिसके कारण क्रॉप फेलियर्स देखने को मिल रहे हैं। वाइल एक्सेसिव रेनफॉल के कारण और फ्लड के कारण जो क्रॉप्स है और इसके लिए बनाए गए इंफ्रास्ट्रक्चर है वो डिस्ट्रॉय हो रहे हैं। और इस एग्रीकल्चर प्रोडक्शन के डिसरप्शन के कारण जो फूड availability है वो डिक्रीज होता चला जा रहा है।
जिसके कारण जो प्राइस है वो इंक्रीज हो रहा है। इसीलिए फूड के प्राइस लगातार बढ़ते चले जा रहे हैं। नेक्स्ट है changing growing conditions. Climate change से किसी सर्टेन रीजन में जो स्पेसिफिक क्रॉप देखने को मिलता है उसमें एक बदलाव देखा जा रहा है, और जिस प्रकार से टेम्परेचर और रेनफॉल पैटर्न शिफ्ट कर रहे हैं तो फार्मर्स को अपने एग्रीकल्चर प्रैक्टिसेस में बदलाव लाने होंगे या फिर उन्हें दूसरे क्रॉप्स की ओर स्विच करना पड़ेगा, जैसे लाइक मिलेट्स। और इस ग्रोइंग कंडीशन के चेंजेस के कारण फूड प्रोडक्शन में डिसरप्शन और रीजनल फूड इम्बैलेंसेस देखने को मिल सक मिलता जा रहा है। थर्ड बात करें लाइवस्टॉक और फिशरीज की, तो टेम्परेचर राइजिंग के कारण जो प्रिसिपिटेशन है उसके पैटर्न में चेंजेस देखने को मिल रहा है, जिससे जो ओशियन एसिडिफिकेशन है वो दिन ब दिन बढ़ रहा है, जिससे लाइवस्टॉक और फिश प्रोडक्शन में इफेक्ट देखने को मिल रहे हैं। हीट स्ट्रेस के कारण लाइवस्टॉक प्रोडक्टिविटी लगातार घटता चला जा रहा है और लाइवस्टॉक का मोर्टेलिटी रेट इंक्रीज हो रहा है। वाइल वाटर टेम्परेचर में चेंजेस के कारण जो ओशियन की एसिडिटी है वो बढ़ रहा है, जिसके कारण जो हमारा मरीन इकोसिस्टम है उस पर एडवर्स इम्पैक्ट देखने को मिल रहा है, जिससे जो फिश पॉपुलेशन है वो रिड्यूस हो रहा है। फोर्थ बात करें फूड डिस्ट्रीब्यूशन और एक्सेस की, climate Change से ट्रांसपोर्टेशन और इंफ्रास्ट्रक्चर लगातार डिसरप्ट होते जा रहा है, जिससे फूड ट्रांसपोर्ट में लगातार challenges देखने को मिल रहा है। प्रोडक्शन एरिया से मार्केट ले जाने के लिए हम लोग के पास बेटर इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं है। और एक्सट्रीम वेदर इवेंट से जो रोड्स है वो डैमेज हो रहे हैं, जो हमारे ब्रिजेज हैं, पोर्ट्स हैं, इसमें डिले देखने को मिल रहे हैं, जिससे जो हमारा ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट है वो बढ़ता चला जा रहा है, जिसके कारण से जो फूड है वो महंगा होता चला जा रहा है। और इस डिसरप्शन के कारण बहुत सारे लोगों को फूड का एक्सेस नहीं हो पाएगा, पर्टिकुलरली वे लोग जो वल्नरेबल रीजन में रहते हैं, जो कि हेवीली डिपेंडेंट है इंपोर्टेड फूड के ऊपर। नेक्स्ट बात करते हैं प्राइस वोलेटिलिटी की। Climate Change से जो हमारा एग्रीकल्चर प्रोडक्शन है वो डिसरप्ट हो रहा है, जिसके कारण फूड कमोडिटीज़ में प्राइस वोलेटिलिटी बढ़ रहा है। आप लोग हमेशा अक्सर में न्यूज़ में सुनते होंगे कि कभी-कभी फूड इतना सस्ता हो जाता है कि किसान उसको फेंक देते हैं, और कभी-कभी इतना ज़्यादा महंगा हो जाता है कि लोग उसे अफोर्ड नहीं कर पाते हैं, तो इसी को प्राइस वोलेटिलिटी कहते हैं। और क्रॉप में फेल्योर, यील्ड का रिड्यूस होना और फूड सप्लाई डिक्रीज होने के कारण फूड के प्राइस में स्पाइक देखने को मिलता है, जिससे कि जो हमारे वल्नरेबल पॉपुलेशन हैं वो एडिक्वेट डाइट को अफोर्ड नहीं कर पाते हैं। Climate Change का इम्पैक्ट लैंड डिग्रेडेशन और वाटर स्कैर्सिटी के ऊपर भी देखने को मिलता है, जिससे जो हमारा food availability है वो लगातार घटता चला जा रहा है। Climate Change के कारण सॉइल इरोजन, डिजर्टिफिकेशन और जो हमारा एरेबल लैंड है वो लगातार डिग्रेड करते चला जा रहा है। और एक्सट्रीम वेदर इवेंट्स जैसे कि हेवी रेनफॉल और फ्लड्स जो हमारे टॉप सॉइल होते हैं, जो बहुत ज़्यादा फर्टाइल होता है, उसको बाहर ले जाता है, जो कि हमारे एग्रीकल्चर के लिए बहुत ही ज़्यादा एसेंशियल होता है। और जो हमारा सॉइल का फर्टिलिटी है वो लगातार डिग्रेडेट होते चले जाता है। तो लैंड डिग्रेडेशन और वाटर स्कार्सिटी से भी जो हमारा फूड प्रोडक्शन है वो इम्पैक्ट हो रहा है।
चलिए अब हम लोग समझते हैं फूड इन्फ्लेशन को कंटेन करना क्यों क्रूशियल है, हम लोगों को फूड फूड के महंगाई में नियंत्रण करना क्यों क्रूशियल है। तो फूड और बिवरेजेस का इंडियन कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स में इसका वेटेज देखें तो 45.86% देखने को मिलता है, जो कि जी जी ट्वेंटी कंट्रीज़ का बात करें तो इंडिया का सबसे ज़्यादा हाईएस्ट है। तो यदि फूड में इन्फ्लेशन देखने को मिलता है तो सबसे ज़्यादा इम्पैक्ट इंडिया में ही देखने को मिलेगा। इसीलिए फूड इन्फ्लेशन को ओवरऑल फोर परसेंट के अराउंड मैनेज करके रखना बहुत ही ज़रूरी है। फूड इन्फ्लेशन से कौन-कौन से challenges देखने को मिलते हैं? तो फर्स्ट है मॉनेटरी और फिस्कल पॉलिसी challenges. तो यदि हम लोग फूड इन्फ्लेशन को मैनेज नहीं कर पाएंगे तो जो हम लोग का मॉनेटरी पॉलिसी और फिस्कल पॉलिसी है उसमें challenges देखने को मिल सकते हैं, क्योंकि इससे गवर्नमेंट का खर्चा बढ़ जाएगा, लोगों को फूड सब्सिडी देना पड़ेगा, जिसके कारण जो फूड फिस्कल पॉलिसी है वो इम्बैलेंस हो सकता है। सेकेंड है अल नीनो। अल नीनो के कारण तो अल नीनो के कारण नॉर्मल रेनफॉल है वो घट जाता है, जिसके कारण ड्रॉट जैसा समस्या देखने को मिलता है और इससे जो क्रॉप यील्ड है वो घट जाता है, जिसके कारण फूड में इन्फ्लेशन देखने को मिलता है। थर्ड बात करें सीरियल इन्फ्लेशन की, तो ये अभी भी अनकंफर्टेबल लेवल पे बना हुआ है। इसमें 13.7% का इन्फ्लेशन देखने को मिलता है। सीरियल इन्फ्लेशन में यदि हम लोग राइस इन्फ्लेशन की बात करें तो इस अप्रैल 2023 में राइस में 11.4% की महंगाई देखने को मिला है। वहीं गेहूं का बात करें तो इसमें 15.5% की महंगाई देखने को मिला है, जो कि बहुत ज़्यादा हाई है। फोर्थ मिल्क इन्फ्लेशन की बात करें तो दूध में भी 8% की महंगाई बनी हुई है, क्योंकि इन सबों का हाईएस्ट वेटेज रहता है अमंग 299 कमोडिटीज़। इसीलिए जो हमारा ओवरऑल सीपीआई बास्केट में इन्फ्लेशन है वो अप्रैल में 12% के आसपास देखने को मिलता है। वहीं फूडर प्राइस में इन्फ्लेशन का बात करें तो वो 20 से 30% के बीच देखने को मिलता है, जो कि बहुत ही ज़्यादा महंगा है। इससे जो मिल्क इन्फ्लेशन है वो और ज़्यादा बढ़ता चला जा रहा है। चलिए अब हम लोग समझते हैं फूड इन्फ्लेशन को कंट्रोल करने के लिए क्या किया जाना चाहिए। तो बफर स्टॉक के पॉलिसी को मोर प्रोएक्टिवली यूज़ करना चाहिए, जिससे कि जो हमारा food availability है वो बना रहे। तो जो हमारा एफसीआई के गोडाउन में राइस का स्टॉक है वो बफर स्टॉक से थ्री टाइम्स ज़्यादा है। तो गवर्नमेंट को राइस इन्फ्लेशन को टैकल करने के लिए वहाँ से कुछ राइस को ओपन मार्केट ऑपरेशन के थ्रू बाज़ार में लाना चाहिए, ताकि जो इन्फ्लेशन है वो फोर परसेंट के अराउंड बन सके। और गवर्नमेंट के पास वीट प्रोक्योरमेंट भी सफिशिएंट मात्रा में अवेलेबल है, जिससे पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम में देने के लिए पर्याप्त है। तो कुछ गेहूं को भी ओपन मार्केट ऑपरेशन के थ्रू मार्केट में सेल करना चाहिए, ताकि गेहूं में जो प्राइस हाई इन्फ्लेशन देखने को मिल रहा है वो घटे। सेकेंड है फैट्स में जो इंपोर्ट ड्यूटीज़ है उसको घटाना चाहिए, जो कि करेंटली अभी 40% है। और स्किम्ड मिल्क पाउडर का बात करें तो उसमें 60% इंपोर्ट ड्यूटी देखने को मिलते हैं, जो कि ये ग्लोबल प्राइसेस से बहुत ज़्यादा हायर है। तो स्किम्ड मिल्क पाउडर और फैट को इसका इंपोर्ट ड्यूटी को रिड्यूस करके 10 टू 15% के अराउंड किया जाना चाहिए, ताकि जो मिल्क और मिल्क प्रोडक्ट में प्राइसेस हाई देखने को मिल सकते हैं उसको लो किया जाए। थर्ड है फूडर प्राइस के इन्फ्लेशन को एड्रेस किया जाना चाहिए। फॉडर्स क्रॉप्स के लिए सब्सिडी और इंसेंटिव्स प्रोग्राम चलाया जाना चाहिए और इसको सूटेबल क्रॉप कॉम्बिनेशन को अडॉप्ट करके और फूडर बैंक को डेवलप करके फूडर प्राइस को के इन्फ्लेशन को नीचे लाया जा सकता है। और फोर्थ है ड्रॉट के लिए प्रिपेयर्ड होना रहना चाहिए। इंडियन मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट के द्वारा फोरकास्ट किया गया है कि अल नीनो का इम्पैक्ट अब लंबे समय तक रहने वाला है। और जैसे कि हम लोग हमेशा जहाँ से जानते हैं, prevention is always better than cure, तो इसके लिए drought drought tolerant crop varieties जैसे कि मिलेट्स वगैरह का ज़्यादा इस्तेमाल करना चाहिए। जो इरिगेशन है उसको एक्सपेंड करना चाहिए। जो फूड राइस एक्सपोर्ट में रिस्ट्रिक्शन है उसको बैलेंस करना चाहिए और ग्रेन का स्टोरिंग और डिस्ट्रीब्यूशन और सोशल प्रोटेक्शन के कवरेज को बढ़ाया जाना चाहिए ताकि climate change के इम्पैक्ट को रिड्यूस किया जा सके। तो यदि आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें और share करें। And thanks for watching.